Hello friends, welcome to Easy Notes 4u Online study channel. आप सबके अपने यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पर लेटेस्ट जो अपडेट देखने को मिल रही है वो आपके साथ शेयर करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। और स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर UGC NET paper 1 की क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं। साथ ही 2022 के जो क्वेश्चन पेपर हैं वो भी सॉल्व कराना स्टार्ट हो चुके हैं। तो अगर आप चाहते हो कि क्लास के साथ आपको पीडीएफ भी मिले तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो गाइस, यहाँ पर एक न्यूज़ आपको देखने को मिल रही होगी। यहाँ पर देख सकते हैं कोरोना अपडेट से रिलेटेड न्यूज़ आ रही है। क्या एनटीए का जो एग्ज़ाम है, जो कंडक्ट कराने का जो सेशन रहता है, जो शेड्यूल उसने जारी किया है, इसका इफेक्ट पड़ेगा उस पर? क्योंकि पहले भी अगर हम बात करें 2020 में, 2021 में इस चीज़ को देखने को मिला था कि कोविड की वजह से जो एग्जामिनेशन थे वो आपके जो है लेट हो गए थे। अब फिर से यहाँ पर आप देख सकते हो कि कोरोना से रिलेटेड कंटिन्यू न्यूज़ आ रही है और ये बोला जा रहा है कि भाई बहुत जल्दी इसकी जो गाइडलाइंस हैं उसको जारी किया जाएगा। फिर से जो कोविड की जो प्रोटोकॉल है उसको फॉलो करने की ज़रूरत है, अदरवाइज बहुत बुरा हाल हो सकता है। क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर अगर हम बात करें तो पहले देख सकते हैं कि किस तरीके की चीज़ें एक्टिविटी हो चुकी है और अभी चीन में भी काफ़ी हद तक ये कोरोना बढ़ चुका है। तो आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चाहते हो कि हर एक चीज़ टाइम से हो, एग्ज़ाम टाइम से हो, तो आप लोग प्लीज़, अ, जो कोविड प्रोटोकॉल है उसको फॉलो करना स्टार्ट कर दीजिए। जो मास्क है उसको लगाना स्टार्ट करिए। सोशल डिस्टेंसिंग का जो है आपको, अ, ध्यान रखना है। कोरोना फिर से नहीं बढ़ने पाए, हालांकि 3 केसेस आ चुके हैं। तो इसका बहुत ची-, बहुत सारी चीज़ों पर इफेक्ट पड़ता है, आपकी लाइफ स्टाइल पे, आपके हेल्थ पे, यहाँ तक कि आपकी पढ़ाई, आपके एग्जामिनेशन सब पर इफेक्ट है। तो अगर आप चाहते हो कि इन सब चीज़ों का इफेक्ट ना पड़े इस बार भारत में, तो आप सभी से मैं थोड़ा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि प्लीज़ अगर अभी तक आप लोगों ने कोविड प्रोटोकॉल छोड़ दिया था तो फिर से वही स्टार्ट कर दीजिए मास्क लगाना, क्योंकि बहुत, अ, ज़रूरी है ये चीज़ें बढ़ने ना देना, क्योंकि स्टार्टिंग में प्रिकॉशन लेने से बाकी की चीज़ें थोड़ी सही रहती हैं। और अगर आप लोगों ने अभी तक मेडिसिन दूसरी नहीं लगवाई है तो प-, जो मैं, वैक्सीन 1 2 दोनों लगवा लीजिए, बूस्टर डोज लगवा लीजिए और कोशिश करिए कि जो भी यहाँ पे गाइडलाइंस है उसको फॉलो करिए। हालांकि ये बहुत ही ऐसी चीज़ है कोविड से रिलेटेड अगर हम बात करें तो ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं 2 साल बड़ा ही बुरा रहा है इससे रिलेटेड और इसका हर जगह पे ही इफेक्ट देखने को मिला है। तो इसीलिए आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है इसको हल्के में मत लीजिए, क्योंकि यहाँ अपने इंडिया में भी केसेस आने स्टार्ट हो चुके हैं। लेकिन हाँ, अभी क्या है कि स्टार्टिंग का टाइम है तो इस वजह से अभी उसको रोका जा सकता है, लेकिन रोकने के लिए सरकार नहीं आएगी, रोकने के लिए आप और हम ही होंगे, ठीक है। हम अपने आप को, अपनी फैमिली को अगर हम लोग बचा लेते हैं कोविड से तो नेचुरल सी बात है, काफ़ी हद तक इसका अच्छा प्रभाव पड़ेगा। तो अगर आप लोग चाहते हो कि सब कुछ अच्छा रहे तो प्लीज़ इसको फॉलो करिए और आपका इस बारे में क्या कहना है कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching.